तुम्हारे पास भले ही कोई सा भी OnePlus का स्मार्टफॉन हो कोई भी ठीक है और इसके software ओड़ चुके हो या उसमें तुम password लगा के भूल गए हो या फिर तुम root करते समय अपनी boot file को करप्ट कर ली हो तो इसमें जो मैं process दिखाने वाला हूं उसे तुम हर एक smartphone को ठीक है जो OnePlus के smartphone है उसमें software डाल सकते हो जो प्योर नए software होंगे तुम्हारे phone के वही same to same अभी तुम यहां पर ध्यान से देखो यह भी भाई इसके software ओड़ चुके है यह मेरे पास OnePlus Nord है ठीक है बाग ही अगर कोई भी और smartphone है OnePlus का तुम्हारे पास तो same to same मेरी तरह process करते जाओ वस सबसे पहल की और volume up down की को एक साथ दबा के रखना है यह fast boot में तुम्हारा phone on हो जाएगा तो लोगों का एक और डाउट होगा कि क्या इसके लिए हमें bootloader unlock करना पड़ेगा तो भाई bootloader तुम्हें unlock करने की जड़त नहीं है किसी भी OnePlus के smartphone में software डालने के लिए ठीक है अब तुम अपन सब्सक्राइगे जितने भी OnePlus का smartphone अंप्लस में उसकी तुम यहां से software की file को download कर लेना तो मेरे पास थो ऊपनी कंट्री के हिसाब सबसे डाउनलोड करने फाइल मैं इंडिया से हूँ तो मैं इंडिया पर क्लिक करूगा तुम ग्लोबल भी डाल सकते हो अदर्वाईस देखो यूरॉच के timing कि होगी वही तुमारी सबसे नहीं फाइल होगी simply तुमारी इस पर क्लिक करने यह तुमारी फाइल बंड़नोड हो जाएगी दिखो मैंने इसको पहले ही डाउनोड करके रका है तो मैं डाउनलोड नहीं करूँगा तुमारे टाइम वेस्ट नहीं हो इसलिए मैंने पहले ह लिया था मैं जाता हूं पने फाइल में और डाउनलोड फोल्डर में देखो यह रही वन प्लस की फाइल तो जब तुम्हारी सॉफ्ट्वेर की फाइल डाउनलोड हो जाएगी दीखो मैंने इसको पहले ही डाउनलोड करके रख लिया था ठीक है तो यहां पर टाइप भी दे एक्सट्रट हो जाएगी तुम्हें इसके अंदर जाना है एक्सट्रट होने के बाद फिर तुम्हें इसके अंदर चले जाना है यहां पर तुम्हें दिखेगा msm-download-tool ठीक है तो इस तरह का टूल हो ऊस पर double click करना है उसको रुन-च एडिमिनिस्टेटर open कर लेना ठीक ह तो यहाँ पर देखो अपर प्रिपेरिंग हो रहा है तब तक फिर से बोलना हूँ वीडियो को लाइक कर दो अगर यह करते में कोई इसू आता है तो तुम कमेंट कर देना आप देखो इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा यहाँ पर लिखा है user type तो simply तुम्हें इस पर क्लिक करके other पर set कर देना है and next पर क्लिक कर देना है यहाँ पर username and login कुछ भी डालने की जरूत नहीं है तो जैसे ही तुमारा msm tool start हो जाएका तुम्हें यहाँ क्लिक करना है and यहाँ पर जो भी तुमारी country का नाम होगा वो select कर देना है ठीक है जो भी file download करें उसके बाद में start पर क्लिक कर देना start पर क्लिक करने के बाद अपने phone को तुम data cable के साथ connect कर देना फिर दुबारा से तीनों बटन को एक साथ प्रेस करना and यहाँ पर तुमारा phone connect हो जाएगा और यह तुमारी file है वो uploading start हो जाएगी तुमारे phone में और अगर देखो uploading start नहीं होती है तो simply भाई तुम्हें मैं फिर से बोल लोओ अपनी USB को निकाल कर दुबारा से अपने phone में लगाना और अपने PC में लगाना उसके बाद में volume up down एक साथ दबाने है और उसाथ में अपना power button मतलब तुम्हें तीनों button एक साथ प्रेस करने है ठीक है power button volume up down एक साथ प्रेस करना fast boot में load होता ही तुम्हारा phone यहां पर connect हो जाएगा यहां connect दिखा देगा और देखो यह जो green वाली line है यह भरना start हो जाएगी ठीक है तो समझे लिए जो तुम्हारा software है वो तुम्हारे phone में डलना start हो चुका है ओर यह वाला जो process है भाई यह तो बहुत जादा time लेने वाला है तो मैं हैं से वीडिवो लोगशना पासफ़वड़ कर दर तो ऍव मैंने video को बहुत यह ज़ादा time लेता है तो मैंने वीडियो को बहुत तेज कर दिया है कि जल्दी से time waste नहीं जिससे एंड देखो यहां पर final में लिखके आ जाएगा download complete देखो green green हो गया है सारा तो यहां पर समझ लेना जो हमारी boot file है वो हमारे phone में download हो चुकी है हमारे software हमारे phone में डल चुके हैं अब तुम यहां पर अपने phone को भाई disconnect कर देना अपनी data cable से तो मैं यहां पर अपनी data cable को उटा रहा हूं ठीक है और दिहान रखना जब तुम यह पर प्रोसेस करो तो भाई अपनी original data cable यूज करना एंड देखो जैसे ही software download हो जाएंगे ठीक है complete हो जाएंगे तुमारे phone में तो तुमारे phone automatically reboot हो जाएगा और अगर नहीं होता है तो तुम अपने phone को power button प्रेस करके अपने phone को start कर लेना ठीक है अब देखो यहां पर phone start हो चुका है मेरा वैसे फिलाल तो ज़्या तो तुम यही use कर लेना ठीक है यह वाला method सभी OnePlus के phone पर यह work करता है उसके बाद में तुम अपने phone को जैसा चाहिए वैसा setup कर लेना बिल्कुल नया phone जैसा आता है वैसा तुमारा phone start हो जाएगा I hope यह video तुमारे लिए helpful रही हो बाकि तुम जानता ही हो तुम्हें क्या करना है वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों के साथ यह वीडियो शेर कर देना अगर किसे के साथ कोई OnePlus में प्रवलाम आती है ठीक है चलो मिलते है नए वीडियो में बाबाए